दरअसल गंगोत्री ग्लेशियर को गंगा नदी का उद्गम माना जाता है और ये ग्लेशियर धीरे धीरे पिघल रहा है और ये ऐसे ही पिघलता रहा तो जल्द ही गंगा नदी सूख जाएगी। गंगा के स्वर्ग वापस लौटने के संदर्भ में श्रीमद देवी भागवत में कथा है कि एक बार गंगा और सरस्वती के बीच विवाद उत्पन्न हो गया। बीच बचाव के लिए लक्ष्मी आई तो सरस्वती ने लक्ष्मी को वृक्ष और नदी के रूप में पृथ्वी पर पापियों का पाप स्वीकार करने का श्राप दे दिया। इसके बाद गंगा और सरस्वती ने एक दूसरे को नदी रूप में पृथ्वी लोक पर रहने का श्राप दे दिया। श्राप के फल स्वरूप लक्ष्मी पद्मा नदी के रूप में पृथ्वी पर आई, माँ सरस्वती सरस्वती नदी बन गई और गंगा भी नदी रूप में पृथ्वी पर आ गई। इस घटना के बाद नारद जी ने भगवान विष्णु से जब पूछा कि तीनों देवियां नदी रूप में पृथ्वी पर कब तक रहेगी, इसके उत्तर में भगवान विष्णु ने नारद से कहा कि जब कलयुग के पांच हजार वर्ष पूरे हो जाएंगे तब तीनों देवियां वापस अपने अपने स्थान को लौट आएंगी और कलयुग के पांच हजार तेरह वर्ष पूरे हो चुके हैं और पद्मा एवं सरस्वती नदी का लोप हो चुका है और अब सिर्फ गंगा ही बची है। भगवान विष्णु ने यह भी कहा है कि इन तीन देवियों के साथ वृंदावन और काशी को छोड़कर सभी तीर्थ भी पृथ्वी का त्याग कर देंगे। कलयुग के जब दस हजार वर्ष पूरे हो जाएंगे तब शालिग्राम, शिव, शक्ति और जगन्नाथ जी भी पृथ्वी का त्याग करके अपने लोक लौट जाएंगे। इनके साथ शंख, साधु, श्राद्ध कर्म, धर्म कर्म, देवताओं की पूजा एवं कीर्तन का भी पृथ्वी से लोप हो जाए।